दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, desh rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, फरीदाबाद हरियाणा का सबसे बड़ा जिला है, इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ की अनुमानित आबादी बीस लाख सात हजार से ज़्यादा। अनुमानित मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 2011 के बाद देश में जनगणना ही नहीं हुई है। तो दोस्तों, मैं जो किस मेरा जो आज की जो मुद्दा है वो ये है कि जो 20 लाख से अधिक जो आबादी वाला मेट्रोपॉलिटन सिटी है, दिल्ली एनसीआर का बड़ा औद्योगिक नगर है, यहाँ पर कई बड़े बाजार हैं। बड़े बाज़ारों में आप एनआईटी फरीदाबाद, ओल्ड फरीदाबाद, बल्लभगढ़, सराय ख्वाजा, तो ये तो पुराने स्थापित बड़े बाजार हैं। और जो सेक्टरों के बाजार हैं, सेक्टरों की मार्केट है, फरीदाबाद में अब लगभग 100 के करीब सेक्टर हैं, जिनमें 50 के करीब बस चुके हैं, उनके अपने बाजार हैं, उनकी रिहाइशें हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इतनी घनी आबादी वाले हरियाणा स्टेट के प्रमुख प्रमुख जिले फरीदाबाद में पच्चीस हजार से ज़्यादा तो तिपहिया वाहन हैं, ऑटो रिक्शा है। और हालांकि मिश्रित आबादी है फरीदाबाद में, लेकिन जितने भी सेक्टर हैं, एनआईटी है, ओल्ड है, बल्लभगढ़ है, लगभग हर शहर में हर परिवार के पास आज की तारीख में कार है। कई परिवारों में तो बल्लभगढ़, एनआईटी, ओल्ड फरीदाबाद और सेक्टरों में एक एक परिवार में दो दो, तीन तीन, चार चार भी कार हैं, ट्रक भी हैं, बसेस भी हैं। यानी लाखों की तारीख ता, मतलब लाखों की संख्या में चौपहिया, दुपहिया और तिपहिया वाहन है। लेकिन दोस्तों, ना तो किसी मार्केट में पार्किंग की व्यवस्था है, ना किसी सेक्टर में ढंग की पार्किंग की व्यवस्था है। बल्लभगढ़, ओल्ड और फरीदाबाद की तो बहुत ज़्यादा दुर्गति है। यहाँ पुराने ज़माने के मकान हैं, सौ सौ, दो दो सौ गज के, ढाई सौ गज के मकान हैं, लेकिन उनके घरों में अपने वाहन रखने का स्थान नहीं है, पार्किंग का स्थान नहीं है। लोग सड़कों के दोनों तरफ पार्किंग करते हैं, खुले में पार्किंग होती है, चोरियां होती हैं, भारी संख्या में वाहन चोरी होते हैं, चाहे कारें हों, चाहे दोपहिया वाहन हो, चाहे साइकिल हो। बाजारों में तो इतना बुरा हाल है ट्रैफिक का कि पैदल चलना मुश्किल है। जब आदमी किसी भी बाजार में जाता है तो वो दूर दूर से आता है, पैदल तो आएगा नहीं। एनआईटी फरीदाबाद का जो बाजार है वो यहाँ का सबसे बड़ा बाजार कहलाता है, चाहे थोक का है चाहे परचून का है। यहाँ पर पाँच से दस हजार दुकानें अनुमानित बताई जा रही हैं, छोटी बड़ी, लेकिन बाजार में पार्किंग के लिए कोई जगह नहीं है। जबकि एनआईटी क्षेत्र की जो मार्केट है, बाजार है, यहाँ पर आसपास की दर्जनों कॉलोनियों के लोग खरीदारी के लिए आते हैं, बल्कि दूर दूर से आते हैं, पूरे फरीदाबाद से भी आते हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा बाजार है। सदर बाजार की तरह आप देख सकते हैं फरीदाबाद एनआईटी बाजार को फरीदाबाद का कनाट प्लेस कह सकते हैं। यहाँ पर होलसेल की भी है, यहाँ के रेट भी सही है और सड़कों पर भारी भीड़ होती है। दुकानदार दुकानों के बाहर जितनी अंदर होती दुकान उससे बाहर सामान लगा लेते हैं। सामान के बाद रेहड़ी वालों को जगह दे देते हैं, उनसे मोटा किराया वसूलते हैं। और ये व्यापार बहुत बड़े स्तर पर चल रहा है। पहले तो दुकान के आगे अपना सामान रखना, फिर अपने आगे रेहड़ियाँ खड़ी करवाना और उनसे मतलब महीनों का मोटा किराया वसूलना जो हजारों में होता है। इस व्यवस्था के कारण सारे बाजारों में, चाहे बल्लभगढ़ का है, चाहे ओल्ड का है, चाहे एनआईटी का है, चाहे एनआईटी पाँच का है, तो दो नंबर का है, तीन नंबर का है, पाँच नंबर का है, सब जगह ट्रैफिक व्यवस्था चरमराई हुई है। लोग वाहन ले लेकर जाएंगे, उसमें जाएंगे तो पैदल तो जाएंगे नहीं, वो बाजार में जाके उनको वाहन खड़ी करने की जगह नहीं मिलती, चाहे बाइक है चाहे कार है, कहीं भी वो गाड़ी खड़ी कर देते हैं तो कभी कभार पुलिस का छापा पड़ता है, वो गाड़ियों के चालान कर देते हैं। भाई आप चालान क्यों करते हैं, आपको क्या अधिकार है? जब प्रशासन ने बाजार में आने वाले ग्राहकों के लिए, लोगों के लिए पार्किंग स्थल नहीं बनाए हैं, या तो बाजारों को बंद कर दीजिए या फिर वहां पार्किंग की व्यवस्था कीजिए, या जैसे तैसे जो भी लोग बाजारों में आकर अपनी कारें खड़ी करते हैं उनका चालान मत कीजिए, क्योंकि दुकानें हैं तो ग्राहक भी आएंगे, ग्राहक आएंगे तो वाहन में वाहन भी लाएंगे। तो शासन प्रशासन को ये सब सोचना चाहिए। और फरीदाबाद की 20 लाख से ज़्यादा आबादी या 20 लाख से ज़्यादा लोगों की आवाज़ मैं Desh Rojana के माध्यम से उनकी आवाज़ फरीदाबाद से चुने गए सांसद कृष्णपाल गुर्जर जो केंद्रीय मंत्री भी हैं, विपुल गोयल फरीदाबाद के विधायक जो हरियाणा के कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं, राजेश नागर भी यहाँ से विधायक हैं तिगांव से और मिनिस्टर भी हैं। इसी, इसके अलावा धन्य सदलका जी बड़कल से विधायक हैं, एनआईटी से सतीश फागना विधायक हैं, पृथला से रघुवीर तेवतिया विधायक हैं। मैं इन सभी विधायकों, मंत्रियों और सांसद जो मंत्री भी हैं, ये आवाज़ पहुंचाना चाहता हूं। फरीदाबाद के शासन प्रशासन, चाहे आप नगर निगम की बात करें, चाहे डीसी की बात करें, चाहे एसडी एसडीएम साहिबान की बात करें, चुने हुए प्रतिनिधियों की मैंने बात कर दी, तो उन सभी से हम फरीदाबाद की 20 लाख से ज़्यादा की आबादी की आवाज़ इन चुने हुए जनप्रतिनिधियों तक पहुंचाना चाहते हैं कि वो दशकों से लिप लटकी हुई इस व्यवस्था को सुधारें। फरीदाबाद में जो घोषणाएं अब तक की गई हैं, हर बाजार के आसपास अच्छे ज़्यादा से ज़्यादा जहां वाहन खड़े हो सकें, परमानेंट उसकी जगह बता बनाएं। जब तक पार्किंग नहीं रहेगी, बनेगी, तब तक व्यवस्था नहीं सुधरेगी। दुकानें के आगे सामान निकाल कर सड़कों पर रखने की व्यवस्था को प्रशासन के माध्यम से स्थायी रूप से बंद कराएं और दुकानों के आगे रेहड़ियां खड़ी करके सड़कों को संकरी बनाने और जाम लगा लगाने लगाने वालों, यानी पहले तो दुकान से बाहर निकाल कर सामान लगाते हैं, फिर सड़क सरकार, सड़क सरकारी है, लेकिन दुकानदार उनसे डेली का सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार, हजारों तक, यानी कई कई तो एनआईटी में एक नंबर की मार्केट में तो ये बहुत बड़ा व्यवसाय बन चुका है। अपनी दुकान के आगे फड़ लगाना या रेहड़ी लगवाना, और उनसे महीने के बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस हजार लाख लाख रुपए वसूलना। अरे भाई, यदि यही काम करना है तो शासन प्रशासन ये वसूली करे, नगर निगम ये वसूली करे, जो नगर निगम के खजाने में जाए और फरीदाबाद का विकास हो तो तो बात समझ में आती है। लेकिन अधिकारियों की, दुकानदारों की मिली भगत से ये धंधा जोरों से चल रहा है। लेकिन आम जनता फरीदाबाद में, हर बाजार में, हर सेक्टर में, हर कॉलोनी में पार्किंग की पार्किंग की व्यवस्था न होने से बेहद दुखी है। ये बड़ी समस्या है। दो दशक से ज़्यादा हो गए इस समस्या पर मैं एक पत्रकार होने के नाते बराबर हाईलाइट करता रहा हूं। अधिकारी, जनप्रतिनिधि और सरकार कई बार जगह भी तय कर चुके हैं कि हम यहाँ पर मल्टी स्टोरी पार्किंग बनाएंगे, चाहे वो बारह सेक्टर हो, चाहे एनआईटी हो, चाहे नंबर एक में स्कूल के जो आ, स्कूल का जो मैदान है पार्किंग, उसको भी पार्किंग बनाने की बात कही गई है। जगह की कमी नहीं है, कमी है काम न करने की दृढ़ इच्छा शक्ति का। तो दोस्तों, फरीदाबाद में ट्रैफ़िक जाम और पार्किंग की समस्या भयंकर रूप ले चुकी है। हम इसके आपको कुछ फोटोग्राफ भी डालेंगे, ट्रैफ़िक जाम के भी फोटोग्राफ डालेंगे और फरीदाबाद में किस तरीके से रेहड़ियाँ और आगे लगे हुए सामान के कारण सड़कें संकरी हो गई हैं, ग्राहक वहाँ निकाल नहीं, निकल नहीं सकते। तो ऐसा नहीं है कि हमारे विधायक और मंत्री इस समस्या से रूबरू नहीं है। सारे विधायक और मंत्री खुद भी इस समस्या से जूझते हैं जब वो किसी बाजार में जाते हैं या कहीं भी उन्हें जाना पड़ता है शहर में। लेकिन कदम कदम पर फरीदाबाद में ट्रैफ़िक जाम की समस्या बनी हुई है और इसका एक ही समाधान है, जगह जगह पर मल्टी स्टोरी पार्किंग पार्किंग स्थल बनाना और जनता की, जन, फरीदाबाद की लाखों जनता को राहत पहुंचाना, रेहड़ियों से अवैध वसूली करने वालों का इलाज करना, रेहड़ियों के लिए कोई अलग स्थान देना जिससे बाजारों में जो भीड़ है वो कम हो सके, रेहड़ियों का अलग बाजार बना दिया जाए, सामान्य बाजारों में रेहड़ियां ना लगाई जाएं, रेहड़ियों से अवैध वसूली ना हो। यदि किसी तरीके से वसूली होती है तो उसका सिस्टम नगर निगम बनाए, शासन प्रशासन बनाए और वो नगर निगम के खजाने में जाए, जिस जो पैसा शहर के विकास में काम आए। लेकिन ये दो नंबर में मैं तो पैसा लोगों की जेब में जाता है, अवैध पार्किंग वालों की जेब में जाता है, अवैध पार्किंग माफिया भी जो फरीदाबाद में बहुत सक्रिय है, इसको सब जनप्रतिनिधि जानते हैं। तो यदि हमारे ये जनप्रतिनिधि और शासन प्रशासन मिलकर दृढ़ इच्छा शक्ति से चाहेंगे तो इस ट्रैफ़िक जाम और पार्किंग की समस्या का समाधान हो सकता है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस बार इन जो पाँच साल के लिए हमारे विधायक चुने गए हैं और मंत्री बने हैं, वो शासन प्रशासन के साथ मिलकर इस समस्या का समाधान अवश्य करेंगे। और जो हमने फरीदाबाद के लाखों लोगों की आवाज़ इन जनप्रतिनिधियों के और शासन प्रशासन के पास पहुंचाई है, उसका सम्मान करेंगे। तो दोस्तों, हम समय समय पर इस तरीके की, चाहे वो शहर की समस्या हो, चाहे स्टेट की हो, चाहे देश की हो, उठाते रहते हैं और भविष्य में उठाते रहेंगे। तो दोस्तों, देखते रहिए desh rojana. मिलते हैं कल फिर किसी नए मुद्दे के साथ नए एपिसोड में।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।